Hello friends, good afternoon, welcome to Magadh education. तो आज की क्लास हम लोग लेकर के आए, आपको बताया गया था नेक्स्ट क्लास में कि हम नेक्स्ट टॉपिक लेकर के आएंगे। जितने भी एसएससी रिलेटेड टॉपिक्स है हम लोग अच्छे आधा से ज़्यादा हम लोग अच्छे अच्छे टॉपिक्स जो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं हम लोग कवर कर चुके हैं, ठीक है। बहुत सारे टॉपिक्स हम लोग कवर कर चुके हैं, तो कुछ टॉपिक्स और भी हमारे बचे जैसे कि फादर्स ऑफ वेरियस फील्ड, ठीक है। तो ये सब हम लोग जो भी बचा कुचा टॉपिक है उसको भी हम लोग कवर कर लेंगे धीरे धीरे करके। एक्चुअली हुआ क्या कि ये लास्ट होने वाला है आपका जो भी ये क्लास है, जितने जीएस के जितने भी टॉपिक्स हैं आपको करवा दिए गए हैं क्लासेस में, प्रीवियस वीडियोस में आप जाकर के देख सकते हैं। तो आज का एक और टॉपिक है फादर ऑफ वेरियस फील्ड, ठीक है। तब जितने भी चीज़ों चीज़ें होते हैं जैसे कि हमारा डीएनए, डीएनए का फादर कौन है, फादर ऑफ डीएनए कहा जाता है, टेलीफोन, फादर ऑफ टेलीफोन किसे कहा जाता है, इलेक्ट्रिसिटी, फादर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ये सब जो जितने भी चीज़ होते हैं तो इस लोग देखेंगे फादर ऑफ वेरियस फील्ड। तो अगर आप देखो तो जो अभी हम लोग लाइफस्टाइल जी रहे हैं, ठीक है, जो एडवांसमेंट लाइफस्टाइल है, तो ये तो स्टार्टिंग बिगनिंग से नहीं थे, ये अब जाकर हुआ। क्यों हुआ? जो भी हमारे जीनियस पर्सन थे, एंशिएंट पीरियड के जीनियस पर्सन थे, उन्होंने एनालाइज किया, तो खोज किया और फिर एडवांसमेंट हमारे लाइफस्टाइल में आई, ठीक है। तो ये ये सब क्या था, ये सब उन उनका ही देन है, जीनियस पर्सन का देन, क्योंकि वो वाइड जो नॉलेज नॉलेजेबल पर्सन थे और लर्निंग के फेज में उन्होंने उन्हें जीनियस पर्सन के नाम से जानते हैं, तो उन्हीं के द्वारा ये दिया हुआ क्या है तो चीज़ है वो, वो आज हम लोग देखेंगे, ठीक है। एक सेकेंड, सॉरी। तो चलिए बढ़ते हैं आज अपने क्लास की तरफ। तुम्हारे फादर्स ऑफ वेरियस फील्ड्स के हैं, तो इसमें हम लोग पहले वर्ल्ड के लेवल पे कवर करेंगे, ठीक है। पहले हम लोग वर्ल्ड के लेवल पे कवर करते हैं कि जितने भी वर्ल्ड के फादर्स में जनक जिसे कहा जाता है, पहले वर्ल्ड के लेवल पे देखते हैं, उसके बाद हम लोग देखेंगे इंडिया के लेवल पे, ओके। तो पहले वर्ल्ड वाला कवर कर लेंगे, जितने भी जनक होते हैं जो फादर्स ऑफ वेरियस फील्ड है वर्ल्ड के लेवल पे, फिर उसके बाद हम लोग एक क्लास में इंडिया से रिलेट करके भी देख लेंगे इंडिया के जनक, जैसे आयुर्वेदा के जनक कौन है, ठीक है, आयुर्वेद के जनक कौन है, तो ये सब चीज़ हम इंडिया के लेवल पे भी देखेंगे। पहले हम लोग वर्ल्ड का कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए फादर ऑफ वेरियस फील्ड्स, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं पहले father of various field world पे, विश्व के लेवल पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ दिए गए हैं फादर ऑफ डिफरेंट फील्ड्स, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में जिसे जनक कहा गया है और वो कौन से चीज़ों में, आई मीन उनके नाम दिए गए हैं, ठीक है, वो उनका नाम क्या है, कौन से फील्ड में ये फादर का जो किताब वो मिला है या फिर आ, किस फील्ड में मिला और उसके नाम, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, एसएससी ले लो, अदर एग्जाम ले लो, तो ये सब पूछे ही जाते हैं एग्जाम में, एक दो क्वेश्चन डाल दिए जाते हैं और इसमें नेगेटिव में मार्किंग ना जाए इसलिए इसको भी आप कवर कर लीजिए। छोटा सा आसान सा टॉपिक है, ज़्यादा हार्ड नहीं है, बस आपको इसको याद करना है मेमोरी मेमोरी टेक्निक के। ये हमारा पहला है क्या, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स, ठीक है। इकोनॉमिक्स आप लोग पढ़ते होगे, अर्थशास्त्र जिसको बोला जाता है, तो यहाँ क्या क्या father of economics, father of economics कौन है, ठीक है। तो फादर ऑफ इकोनॉमिक्स मतलब इकोनॉमिक्स के जनक कौन है, कौन है हमारे एडम स्मिथ, ठीक है। एडम स्मिथ क्या इकोनॉमिक्स के जनक, इकोनॉमिक्स का जनक इसे कहा जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा जाने, अगर आप देखो तो एडम स्मिथ के बारे में आप थोड़ा सा जान सकते हो। यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, एडम, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा आप जान लो। एडम एडम स्मिथ ये क्या है, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। आप यहाँ पे लिख लो ऐसे, फादर ऑफ क्या है, इसके बारे में थोड़ा जान लो, क्या फादर ऑफ, ठीक है, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स इसे एडम स्मिथ। और ये कहाँ के थे, ये स्कॉटिश, स्कॉटलैंड के थे, ठीक ठीक है, हाँ स्कॉटलैंड के ये थे। क्या थे, एक फिलोसफर थे, फिलोसफर थे, इकोनॉमिक्स थे, ठीक है। कौन, ये हमारे एडम स्मिथ। इसके बारे में थोड़ा देखो तो फिलोसफर थे, क्या थे, ये फिलोसफर थे, इकोनॉमिक्स थे, ठीक है। यहाँ पे आप देख लो फिलोसफर थे, इकोनॉमिक्स थे, और इनके द्वारा ही मतलब इन्हें इकोनॉमिक्स का जनक कहा जाता है। ये एक स्कॉटिश थे, मतलब स्कॉटलैंड के थे एडम स्मिथ। और ये आप इकोनॉमिक्स अगर पढ़े होगे, थोड़ा बहुत भी अगर पढ़े होगे इकोनॉमिक्स, तो दो पार्टों में बांटेगा। एक हमारा माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है और एक मैक्रो इकोनॉमिक्स होता है, ठीक है। तो ये हमारे माइक्रो इकोनॉमिक्स वाले हैं। अगर अगर आपसे एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया जाए, फादर, सॉरी क्वेश्चन पूछ दिया जाए क्या, father father of micro economics, ठीक है, M I C R O micro, sorry M A C R macro economics, ठीक है। तो ये वाला M A C R O मतलब होता है बड़ा और एम आई वाला होता है छोटा, ठीक है। तो इससे आपको याद रखना है, जो माइक्रो इकोनॉमिक्स आपसे पूछा, फादर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, तो आपको क्या बताना है, जॉन मैनार्ड, जॉन मैनार्ड कैनिस, ठीक है, जॉन मैनार्ड कैनिस इनको दिया गया है, ठीक है। फादर ऑफ अगर मैक्रो इकोनॉमिक्स आपसे पूछा तो आपको आंसर क्या करना है, आपको आंसर करना है, ठीक है, जॉन मैनार्ड कैनिस के द्वारा। और अगर आपसे डायरेक्ट पूछा फादर ऑफ इकोनॉमिक्स, तो आपको क्या करना है, father of economics Adam Smith, तो आपको याद रखना है, जो एक फिलोसफर थे, इकोनॉमिक्स थे, स्कॉटिश थे, ठीक है। और इनके द्वारा एक बुक भी लिखा गया था, ये जो एडम स्मिथ है इनके द्वारा एक बुक भी लिखा गया, उनका उसका बुक का नाम क्या है, वेल्थ ऑफ नेशन, इसको याद रखना है, वेल्थ वेल्थ ऑफ नेशन। अब बुक लिखे हैं तो क्या हो गया, ऑथर भी हो गए, ठीक है। ये ऑथर भी, इनका एक बुक है वेल्थ ऑफ नेशन, ये भी क्वेश्चन दिए जाते हैं, ये इनके द्वारा ही लिखा गया एडम स्मिथ के द्वारा, और ये स्कॉटिश थे, और प्लस फिलोसफर, इकोनॉमिक्स, और प्लस क्या हो गए, ऑथर हो गए, ये क्या ऑथर हो गए क्या, ठीक है। तो वेल्थ ऑफ नेशन किताब किनके द्वारा बुक लिखी गई है, ये एडम स्मिथ के द्वारा, जिसे क्या कहा जाता है, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी कहा जाता है। अगर पूछा जाए फादर ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स, तो आपको क्या बताना है, जॉन मेनार्ड केन्स, ठीक है। तो इसका, इसके बारे में थोड़ा सा देख लिया, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो आप ले सकते हैं, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं उनसे रिलेटेड, राइटिंग पे मत जाना जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट है हमारे क्या, फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, ठीक है। Father of modern computer, computer सब लोग पढ़ते हैं Charles Babbage, father of computer किसे कहते हैं, चार्ल्स बैबेज। लेकिन यहाँ पे एक वर्ड जुड़ गया है क्या, मॉडर्न कंप्यूटर, ठीक है। इसको आप पे, इसको आपको ध्यान में रखना है, अगर मॉडर्न कंप्यूटर रह गया तो बिल्कुल भी यहाँ पे चार्ल्स बैबेज आंसर, ठीक है। Modern computer, father of modern computer किसे कहा जाता है, एलन ट्यूरिंग। किसे, एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, ठीक है, याद रखना है। और ये मॉडर्न कंप्यूटर होता क्या है, मॉडर्न कंप्यूटर पता है, मॉडर्न कंप्यूटर क्या होता है, मॉडर्न कंप्यूटर क्या होता है, जैसे कि आपके हो गया सुपर कंप्यूटर, मॉडर्न कंप्यूटर का आप एग्जांपल ले लो, पर कंप्यूटर हो गए, ठीक है, ये हमारे मॉडर्न कंप्यूटर के एग्जाम्पल्स है, मॉडर्न कंप्यूटर, ठीक है। और क्या हो गया, आप अगर एग्जाम्पल में लो सुपर कंप्यूटर हो गया, और क्या हो गया हमारे जो पर्सनल कंप्यूटर होते हैं, जिसे शॉर्ट में पीसी भी बोला जाता है, ये भी हमारे मॉडर्न कंप्यूटर के ही एग्जाम्पल्स में आते हैं, ठीक है, पर्सनल। और, और हमारे जो हम लोग रोज यूज करते हैं स्मार्टफोन्स, ठीक है, स्मार्ट फोन्स, ये सब भी हमारे किस में आ जाते हैं, ये सब भी हमारे मॉडर्न कंप्यूटर आ जाते हैं, ठीक है। तो अब आपको पता चला, अब आपको पता चला कि मॉडर्न कंप्यूटर किसे बोलते हैं और इसके जनक, इसका जनक किसे कहा जाता है, आपको अभी जस्ट बताया गया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे दो देख लिया हमने, एक father of economics and father of modern computer देख लिए, ठीक है। फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर कौन थे, एलन ट्यूरिंग, आपको याद रखना। नेक्स्ट हमारा क्या, फादर ऑफ रिलेटिविटी। क्या रिलेटिविटी, ये हमारे फिजिक्स से रिलेटेड है। फादर ऑफ रिलेटिविटी किसे कहते हैं, अल्बर्ट आइंस्टाइन, ठीक है। फादर ऑफ रिलेटिविटी, जनक, रिलेटिविटी के जनक कौन है, अल्बर्ट आइंस्टाइन, ठीक है। तो इन्होंने थ्योरम दिया था, एक स्पेशल रिलेटिविटी, दो थ्योरम था, एक स्पेशल रिलेटिविटी कहते थे और एक जनरल रिलेटिविटी कहते थे। इसका इसका फोटो इलेक्ट्रो फोटो इलेक्ट्रिक जो इफेक्ट आप लोग पढ़े हो फिजिक्स में, उसी से रिलेटेड है ये, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, जैसे कि जैसे कोई फॉर्म ऑफ एनर्जी आकर के सरफेस पे स्प्लिट करती है और फिर उसका एनर्जी का एमिशन होता है, ठीक है। तो ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का ये थ्योरम दिए थे कौन, हमारे ये अल्बर्ट आइंस्टाइन, ठीक है, अल्बर्ट आइंस्टाइन। तो इसके बारे में थोड़ा देख ले, फादर ऑफ।
फादर ऑफ रिलेटिविटी किसके बारे में? अल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में देखो, ठीक है, अल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में देखो तो ये क्या किए थे, एक स्पेशल रिलेटिविटी, रिलेटिविटी को रिलेटिविटी एक स्पेशल था और एक जनरल था, स्पेशल और एक जनरल, ठीक है, ये आपको याद रखना है, किया जाता है स्पेशल या फिर जनरल। तो ये दोनों को ये रिलेटिविटी के फॉर्म में दिए थे और इन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया था, ठीक है। जो अल्बर्ट आइंस्टाइन थे इन्हें नोबेल प्राइज भी दिया था। किसके लिए दिया गया था? जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है इसका खोज किए थे, ठीक है। तो नोबेल प्राइज भी दिया गया था। नोबेल प्राइज कब दिया गया था? 1921 में। किसे? अल्बर्ट आइंस्टाइन को, ठीक है। इन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया, किसके लिए? जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट था उसके लिए दिया गया था। इन्होंने क्या था, क्योंकि जो भी फॉर्म ऑफ एनर्जी आया था, एक सरफेस पर स्प्लिट किया, एमिशन हुआ, तो ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आप लोग पढ़े होगे, आप बताने का जरूरत नहीं है। फिजिक्स में अगर नहीं, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो गूगल पे सर्च कर कर देख सकते हो। और इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया 1921 में। और इसे, ठीक है, अल्बर्ट आइंस्टाइन को फादर ऑफ फिजिक्स भी कहा जाता है। क्या? फादर ऑफ फिजिक्स भी कहा जाता है। तीन लोगों को कहा जाता है फादर ऑफ फिजिक्स। कौन कौन? पहला तो हमारे हो गए न्यूटन, दूसरे हमारे हो गए गैलीलियो और तीसरे हमारे कौन हो गए? अल्बर्ट आइंस्टाइन, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। तो ये हो गए हमारे फादर ऑफ रिलेटिविटी, किसे? अल्बर्ट आइंस्टाइन को कहा जाता है, ठीक है। हम लोग रिलीज कर देते हैं। यहाँ पे हम लोग डिटेलिंग में थोड़ा देख रहे हैं, ऐसे लोग याद कर लेते हैं बस father of other field, father of field and उसके नेम, ये सब अगर आप ऐसे पढ़ोगे तो आपको याद करने में इजी होगा, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी इसके बारे में डिटेल में जाओगे तो याद करने में और भी इजी होता है। ये आपके लिए ये ताकि आपको याद करने में इजी हो। अब नेक्स्ट हमारा क्या, father of DNA fingerprinting. DNA fingerprinting क्या होता है? एक टाइप से लेबोरेटरी टेक्निक है। क्या है? लेबोरेटरी टेक्निक है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है आपको पता है? तो फादर ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कौन है? अलेक जॉन जेफरी, ठीक है। फादर ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के फादर कौन है? अलेक जॉन जेफरी, ठीक है। अब थोड़ा सा डीएनए के बारे में चलते हैं। यहाँ पे डीएनए के बारे में आप लोग पढ़े होंगे बायो में, ये भी साइंस बैकग्राउंड के लोग हैं उनको पता होगा डीएनए क्या होता है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है आप जानते हैं? पता होगा डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। डीएनए का full form deoxy deoxy ribo nucleic acid, ठीक है।
डीएनए का फुल फॉर्म भी आपको याद रखना, ये सब क्वेश्चन माइनर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। क्या होता है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड इसका फुल फॉर्म होता है। और ये जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग होता है इसके टोटल चार स्टेप्स होते हैं, बाद में आप लोग पढ़ोगे। क्या आइडेंटिफाई किया जाता है? ये लैबोरेटरी में जो भी लैबोरेटरी में एक टेक्निक होता है जिसके थ्रू क्या पता लगाया जाता है, किसी पर्सन की आइडेंटिटी को डिटरमाइन किया जाता है, ठीक है। किसी पर्सन की आइडेंटिटी को डिटरमाइन करने के लिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये इसका मेन पॉइंट था और ये आपको याद रखना है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। और ये क्या था, एक लैबोरेटरी टेक्निक था। इसके टोटल चार स्टेप्स होते हैं। ये आप बायो में पढ़िएगा, यहाँ पे आपको नहीं पढ़ना है, यहाँ पे बस आपको various field, father of various fields और उसके नाम याद रखना है, ठीक है। तो इसके फादर कौन है? अलेक जॉन जेफरी, ठीक है। इनके द्वारा ये खोज किया जाएगा, स्वीडिश बोटानिस्ट भी थे ये। नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ टेलीफोन। टेलीफोन जो आप यूज करते हो, जस्ट इमेजिन अगर दुनिया में टेलीफोन ना होता, स्मार्टफोन नहीं होता तो लाइफ कैसा होता, जस्ट इमेजिन करिए आप, ठीक है। तो ये सब जो हमारे पूर्वज हैं, जो हमारे एंशिएंट पीरियड के जीनियस पर्सन, ये जितने भी हैं सब उनके द्वारा ही देन है जो आज हम लोग इतना एडवांसमेंट लाइफस्टाइल जी रहे हैं उनके वजह से, ठीक है। तो वो सब जीनियस पर्सन थे। अभी भी होता है जैसे कंप्यूटर का जो भी खोज हुआ, निर्माण हुआ, ठीक है, उसका डेवलपमेंट किया गया, तो वो हमारे लाइफ को क्या बना दिया, ईजी बना दिया, लाइफ को बहुत ही ईजी बना दिया, टाइम को बचाया, और उसमें स्मार्ट वर्क भी होते थे, ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा टाइम नहीं लगता था, सब कुछ डिजिटली होने लगा। तो अब तो स्मार्टफोन्स आ गए हैं तो सब कुछ सब कुछ अब डिजिटल हो गया। तो ये जो फादर ऑफ टेलीफोन है ये कौन है हमारे, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, ठीक है। ये आपको पता होगा, आप पढ़ते आ रहे होगे। फादर ऑफ टेलीफोन कौन है हमारे, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारे क्या, father of comic book. Comic book क्या होता है, एक स्टोरी होता है, स्टोरी टाइप का एक मैगजीन होता है, ठीक है। यहाँ पे कॉमिक बुक अगर आप डोरेमोन देखते होगे तो उसमें कॉमिक बुक रहता है जो नोबिता को बहुत पसंद होता है, ठीक है। वो सुनियो से हमेशा उसकी मांग करता है पढ़ने के लिए, मेरे पास ये कॉमिक बुक है, वो कॉमिक बुक है, तो ये वही कॉमिक बुक है, ठीक है। तो ये पहले वर्ल्ड पे ये कॉमिक बुक मैगजीन की तरह काम करती थी, अभी तो अब मैगजीन्स आगे बहुत सारे, तो ये मैगजीन्स ही होता था जिसमें ड्रामा, स्टोरी वगैरह पिक्चर के थ्रू विजुअलाइज करके दिखाया जाता था, ठीक है। पिक्चर दिए रहते थे और लोग, बच्चे लोग इसे पढ़ने में बहुत इंटरेस्टेड थे, बच्चे क्या बड़े भी। तो ये जो कॉमिक बुक है, फादर ऑफ कॉमिक बुक किसे कहा गया, तो स्टैनली, ठीक है, फादर ऑफ मार्वल कॉमिक्स। तो जो स्टैनली है, अगर वर्ल्ड के लेवल पे देखो तो father of comic book, comic books Stan Lee को कहा गया है, ठीक है। तो इनका जो आ, इनका जो बुक है उसके टोटल दो पार्ट थे। पार्ट वन में इसमें 200 से ज़्यादा पेजेस वाले मैगजीन्स थे, यही इसी कॉमिक बुक में जो बहुत फेमस थे, इसीलिए इसे फादर ऑफ कॉमिक बुक्स कहा जाता है। पहला तो होगा स्टैनली वर्ल्ड के लेवल पे फादर ऑफ मार्वल कॉमिक्स कहते हैं, और दूसरा है हमारा अनंत पाई जिसे फादर ऑफ इंडियन कॉमिक्स कहा जाता है, ठीक है, भारत का फादर ऑफ इंडियन कॉमिक्स कहा जाता है किसे, अनंत पाई। अनंत पाई को अंगल आई मीन सॉरी अनंत पाई को अंकल पाई के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये भारतीय थे, क्या एक इंडियन कॉमिक बुक वगैरह, ये ड्रामाज वगैरह लिखते थे। इनकी और दो जो फेमस कॉमिक बुक्स थी, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे एक टिम्बर सॉरी टिंकल, तो वो चिल्ड्रन से रिलेटेड ये बुक है, और भी इसकी बुक है, लेकिन दो प्रचलित थी। तो ये हमारे इंडियन हो गए अनंत पाई, जिसे अंकल पाई के नाम से जानते हैं, जो फादर ऑफ इंडियन कॉमिक्स थे, और इंडियन कॉमिक्स के फादर थे। और यहाँ पे अगर फादर ऑफ वर्ल्ड पूछा जाए कॉमिक्स बुक में तो आपको बताना स्टैनली, ठीक है, स्टैनली बताना। एंड नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ एनाटॉमी। क्या एनाटॉमी, जो भी बायो के स्टूडेंट होंगे उनको ये समझने में बहुत ईजी होगा कि एनाटॉमी होता क्या है। एक्चुअली एनाटॉमी होता है कि, कि it is a branch of science, ठीक है, ये बायोलॉजी का एक पार्ट है जिसमें क्या करते हैं, जो ह्यूमन बॉडी का इंटरनल स्ट्रक्चर, जो भी बॉडी स्ट्रक्चर और बॉडी पार्ट्स होते हैं उनके बारे में स्टडी करना ही क्या कहलाता है, एनाटॉमी कहलाता है, ठीक है। चाहे वो एनिमल्स हो, जैसे कोई इंसेक्ट्स हो या फिर ह्यूमन बीइंग हो, तो इंटरनल बॉडी पार्ट्स या फिर अनदर बॉडी पार्ट्स के बारे में जो स्टडी करते हैं उन्हें एनाटॉमी कहा जाता है। ये आप लोग ट्वेल्थ बायो में पढ़े होगे, एनाटॉमी, मॉर्फोलॉजी, ठीक है, ये सब आप लोग सब पढ़े होगे आई थिंक। तो फादर ऑफ एनाटॉमी किसे कहा जाता है, एंड्रियास वेसेलियस, ठीक है। एंड्रियास वेसेलियस को क्या कहा जाता है, फादर ऑफ एनाटॉमी कहा जाता है। ये आप याद कर सकते हैं। ये क्या थे, स्वीडिश बोटानिस्ट थे, ठीक है। एंड्रियास वेसेलियस क्या थे, स्वीडिश बोटानिस्ट थे। इन्होंने सबसे पहले एक रिसर्च किया था जो भी इंटरनल बॉडी पार्ट्स पे, फिर रिसर्च करने के बाद जितनी भी आइडेंटिटी हुई थी सेंड किया गया था। तो ये फादर ऑफ एनाटॉमी कहलाता है। ये भी क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री, ठीक है। मॉडर्न केमिस्ट्री, केमिस्ट्री आप लोग पढ़ते हैं, उसमें क्या होता है, एलिमेंट्स होता है, एलिमेंट्स होता है, फिर आप मेंडलीफ, पीरियोडिक टेबल ये सब पढ़ते होगे, तो बहुत सारे उसके पार्ट्स है, ठीक है। कुछ inorganic chemistry, organic chemistry, physi physical chemistry, ठीक है, इस टाइप से होते हैं। तो ये जो मॉडर्न केमिस्ट्री है, फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री कौन है, क्या आप जानते हैं फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री? यहीं पे लिखा हुआ है, देख करके बोल दो क्या, एंटोनी लेवॉइजर, ठीक है। एंटोनी लेवॉइजर तो क्या थे, modern chemistry, father of modern chemistry कहा जाता है किसे, एंटोनी लेवॉइजर, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी या फिर माइक्रोस्कोपी, ठीक है। अब ये फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कौन है, कौन है हमारे, एंथोनी फिलिप्स वैन लुइन हॉक, जिसे आप लुइन हॉक के नाम से जानते होगे, पढ़ते होगे आप, ठीक है। तो ये हमारे किससे रिलेटेड है, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी क्या होता है, थोड़ा सा हम इसके बारे में भी देख लेते हैं। माइक्रोबायोलॉजी क्या होता है, पहले इसको पता करोगे ये है क्या एक्चुअली, उसके बाद आपको समझ में आएगा, बस रटने से कुछ नहीं होता, पहले आप इसको पता करो। तो माइक्रोबायोलॉजी किसे कहते हैं, ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी।
माइक्रोबायोलॉजी या फिर माइक्रोस्कोपी आप बोलो तो ये क्या होता है? द स्टडी ऑफ क्या? The study of of study of क्या? जितने भी डिफरेंट ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, जैसे कि हमारे क्या हो गए? Virus, bacteria, protozoa, algae, fungi, ठीक, फंजाई, ये सब जो आप देखते हो ये सब क्या है? सूक्ष्म जीव, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। तो the study of micro organism, भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, study of micro organism like कौन कौन हमारे हो गए? वायरस हो गए, बैक्टीरिया एंड हमारे कौन से? प्रोटोजोआ, ठीक है, वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, जितने भी हमारे स्मॉल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसके बारे में स्टडी करना ही क्या कहलाता है? माइक्रो बायोलॉजी कहलाता है, ठीक है। माइक्रोलॉजिस्ट इसी में पढ़ेंगे हम लोग, तो इसके बारे में जो स्टडी करते हैं उन्हें माइक्रोबायोलॉजिस्ट कहते हैं। तो इसका हमारा हमारा फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजिस्ट कौन है हमारे? लुइन हॉक, ठीक है, आपको याद रखना कौन है, लुइन हॉक इनको कहा जाता है। ऐसे लोग साइंस में पढ़ते हैं तो केवल इतना याद रखते हैं लुइन हॉक, लेकिन इनका पूरा नाम क्या है? एंटोनी फिलिप्स वैन लुइन हॉक, ठीक है, जिसे फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी या फिर माइक्रोस्कोपी कहते हैं, ठीक है। तो ये जो लुइन हॉक थे ये माइक्रोस्कोपिस्ट भी थे, ठीक है। तो ये होगा हमारे फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, बायोलॉजी से रिलेटेड है। नेक्स्ट हमारे क्या, father of comedy. Father of comedy किसे कहते हैं? कौन है हमारे? एरिस्टोफेनिस, ठीक है, ये कॉमेडी के फादर कहलाते हैं। In the ancient period he is known as the ancient prince of comedy, ठीक है। ये किस नाम से जाने जाते थे हमारे? एरिस्टोफेनिस, या किस नाम से जाने जाते थे? द प्रिंस ऑफ हमारे एंशिएंट, ठीक है, the prince of ancient comedy के नाम से जाने जाते हैं, जिसे फादर ऑफ कॉमेडी। ये एक अमेरिकन थे, क्या थे? एक अमेरिकन अमेरिकन कॉमेडियन थे जिन्होंने चालीस चालीस ड्रामाज इन्होंने कंप्लीट किया था, ठीक है, एक अमेरिकन थे। अब नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट आप देखिए यहाँ पे और भी हमारे father of father of biology, zoology, embryology and the political science. यहाँ पे आपको चार क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। पहले तो फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है, फिर पूछ सकता है फादर ऑफ जूलॉजी कौन है, फिर पूछा जा सकता है फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी कौन है, और पूछा जा सकता है क्या फा, फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस कौन है। तो ये चारों का आंसर एक ही है, एरिस्टोटल। क्या? एरिस्टोटल। एरिस्टोटल ही इन चारों के जनक कहा जाता है, ठीक है, एरिस्टोटल को इन इनके जनक कहा जाता है।
तो आपको पता है biology scientific study of living thing, biology किसे कहते हैं? जो साइंटिफिक स्टडी होता है बायोलॉजी का उसे कहते हैं। और zoology the scientific study of animal, animal के बारे में जो साइंटिफिक स्टडी होता है उसे जूलॉजी कहते हैं। और ये एम्ब्रियोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी क्या होता है? जो एम्ब्रियो डेवलपमेंट होता है ना, आप लोग बायो में पढ़े होगे एम्ब्रियो, एम्ब्रियोजेनेसिस ये सब पढ़े होगे। तो इसमें आ जाते हैं जो गैमेट फॉर्मेशन होता है, गैमेट फॉर्मेशन जो सेक्स सेल्स होता है का, उसके बारे में एम्ब्रियोलॉजी में जिक्र होता है। और ये फर्टिलाइजेशन प्लस गैमेट का डेवलपमेंट एंड प्लस एम्ब्रियो का डेवलपमेंट इसी एम्ब्रियोलॉजी में आपको पढ़ने को देखने को मिलेगा, ठीक है। और नेक्स्ट हमारे क्या, पॉलिटिकल साइंस। पॉलिटिकल साइंस बोले तो जो हमारा पॉलिटिक पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, जैसे लॉज हो गए, गवर्नमेंट डिप्लोमेसी हो गई, ठीक है, और पॉलिटिकल आइडियाज, आइडियोलॉजी, तो ये सब हमारे लॉज किस में आ जाएंगे? पॉलिटिकल साइंस में आ जाएंगे। तो ये चारों के जनक किसे कहा गया है? एरिस्टोटल को कहा गया है, ठीक है। ये चारों के जनक किसे कहा गया है? एरिस्टोटल को कहा गया है, ठीक है। अगर कोई दिक्कत हो तो पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी बोले तो व्हाट, सोशियो बोले तो ठीक है, जो समाज से रिलेटेड हो, समाज शास्त्र इसको बोलते हैं। तो फादर ऑफ सोशियोलॉजी किसे कहते हैं? अगस्टे कॉमेटी, ठीक है। अगस्टे कॉमेटी को मतलब जो भी हमारे सोशल, जो भी सामाजिक चीज़ें हैं उससे रिलेटेड करता है ये सोशियोलॉजी। आप पीसीएस में इसके ऑप्शन पेपर में भी ले सकते हैं। इसका एक अलग ही पूरा स्टोरी है, इसके बारे में आप पढ़ोगे तो बहुत इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। तो वो समाज शास्त्र के बारे में आपको बताता है, तो social people, social society, social behaviour के बारे में इसमें आपको जानने को मिलेगा। आई थिंक सभी को ये पढ़ना चाहिए सोशियोलॉजी अकॉर्डिंग। तो इसके फादर कौन है? अगस्टे कॉमेटी, ठीक है। नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ये तो सबको पता है, फादर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बचपन से पढ़ते हैं, इस पर एक चैप्टर भी था, ठीक है, जो बेंजामिन फ्रैंकलिन एक इंग्लिश के बुक में दिया हुआ था, बेंजामिन फ्रैंकलिन काइट उड़ा रहे थे, ठीक है। तो फादर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी किसे कहा जाता है? बेंजामिन फ्रैंकलिन। ये सब हम लोग वर्ल्ड के लेवल पे देख रहे हैं। हम लोग एक, एक, एक वीडियो में इंडिया के लेवल पे देखेंगे कि इंडिया में फादर ऑफ वेरियस फील्ड में कौन कौन है, इंडिया के लेवल पे एक वीडियो में हम लोग कवर कर लेंगे। पहले ये कवर कर लेते हैं, उसके बाद फादर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हमारे कौन हो गए? बेंजामिन फ्रैंकलिन। एंड नेक्स्ट हमारा क्या, फादर ऑफ पैलियो बॉटनी, ठीक है। तो ये हमारे बॉटनी का पार्ट है। तो इनके जनक कौन है हमारे? एडोल्फी थियोडोर एंड हमारे ब्रोंगनैट बीरबल सहानी। तो ये जो हमारे बीरबल सहानी है ये हमारे इंडियन है, ठीक है। ये जो पेलियो बोटनी है ये क्या करता है, जो जो भी हमारे एंशिएंट पीरियड के प्लांट्स थे उसके बारे में स्टडी करना, किसके थ्रू, जो भी हमारे सेडिमेंट्री, जो भी हमारी सेडिमेंट रॉक है उस पे जो प्लांट्स के फॉसिल्स है उसके थ्रू एंशिएंट प्लांट के बारे में पता लगाना, आइडेंटिफाई करना, ये क्या पैलियो बोटनी कहलाता है, ठीक है। तो ये वर्ल्ड के लेवल पे एडोल्फी ने, एडोल्फी को फादर ऑफ पैलियोबोटनी कहा जाता है। अगर आप इंडिया के लेवल पे देखो तो बीरबल सहानी, ठीक है। जो फॉसिल्स तो एंशिएंट प्लांट्स थे उनके बारे में स्टडी करने के बारे में, जो सेडिमेंट रॉक में पाए जाते हैं ना उसकी स्टडी करने के लिए फादर ऑफ पैलियोबोटनी कहते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, फादर ऑफ मॉडर्न बायोकेमिस्ट्री। अब यहाँ पे देखोगे मॉडर्न बायोकेमिस्ट्री।
ठीक है, अब आपको बताना है फादर ऑफ मॉडर्न बायोकेमिस्ट्री कौन है। कौन है हमारे? कार्ल अलेक्जेंडर न्यूबर्ग। ये हमारे मॉडर्न बायोकेमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री आ जाता है जो भी मेडिसिन से रिलेटेड होता है ना, मेडिसिन के बारे में जो स्टडी करते हैं, इनका एक अलग कोर्स होता है। आप लोग पढ़ते होगे जूलॉजी, बोटनी, जैसे आप पढ़ते हो जूलॉजी के बारे में, जूलॉजी में एनिमल्स के बारे में, बोटनी में प्लांट्स के बारे में, उसी तरह ये बायोकेमिस्ट्री होता है, मेडिसिन के बारे में स्टडी किया जाता है। ठीक है, तो ये मॉडर्न बायोकेमिस्ट्री का फादर इसे कार्ल अलेक्जेंडर न्यूबर्ग को कहा गया है। एंड नेक्स्ट हमारी क्या है? Father of classification and the father of taxonomy. अब चले जाते हैं हमारे सीए बोर्ड के टेंथ क्लास में चले जाते हैं। क्या है? क्लासिफिकेशन एंड टैक्सोनॉमी आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है, टेंथ लेवल पे ये पढ़ाया गया था क्लासिफिकेशन टैक्सोनॉमी क्या होता है। तो पहले इसके फादर कौन है? क्लासिफिकेशन के फादर कार्ल लिनियस, ठीक है, कार्ल लिनियस। अब ये होता क्या है टैक्सोनॉमी, आपको पता है क्लासिफिकेशन एंड टैक्सोनॉमी। ये किसी ऑर्गेनिज्म, चाहे वो कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, चाहे वो प्लांट हो, एनिमल्स हो या फिर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, ठीक है, उसको आइडेंटिफाई करना, उसका नेमिंग करना, तो ये किसके थ्रू किया जाता है? टैक्सोनॉमी, उसको क्लासीफाई किया जाता है। ठीक है, ये जो टैक्सोनॉमी होती है टोटल सेवन टाइप्स की होती है। तो उसमें हमारे कौन कौन आ जाते हैं? किंगडम, फाइलम और डिवीजन और class, order, family, genus and हमारे कौन से स्पीसीज। ठीक है, ये टोटल सात टाइप की टैक्सोनॉमी होती है। आप लोग पढ़े होगे क्लास टेन में, क्लासिफिकेशन आपको पढ़ाया गया होगा टैक्सोनॉमी का। तो कोई भी ऑर्गेनिज्म या प्लांट या फिर एनिमल्स हो गए तो उनको क्लासीफाई किया जाता है, उसका नेमिंग करना, डिराइव करना, ठीक है, तो वो टैक्सोनॉमी ये क्लासिफिकेशन के थ्रू किया जाता है। किसके थ्रू? कार्ल लिनियस के थ्रू किया गया था। ठीक है, इसको फादर ऑफ क्या कहा जाता है? टैक्सोनॉमी या फिर father of classification Carl Linnaeus को कहा जाता है। और ये जो नोमेन नोमेनक्लेचर वाला जो पार्ट आप लोग पढ़े होगे क्लास टेन में, नोमेनक्लेचर भी इन्हीं के द्वारा ही दिया गया था। ठीक है, ये नोमेनक्लेचर में ही आता है कार्ल लिनियस, तो इसे आपको याद रखना है। क्लासिफिकेशन फादर ऑफ कौन है? कार्ल लिनियस। अब नेक्स्ट आप देखो, यहाँ पे देखो फादर ऑफ कंप्यूटर आ गया क्वेश्चन। एक हम लोग देखे फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, उसका आंसर कुछ और था, और यहाँ पे आया हमारे क्या फादर ऑफ कंप्यूटर। तो फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है? आंख बंद करके बोलोगे चार्ल्स बैबेज। क्या? चार्ल्स बैबेज। तो बिल्कुल सही है, बचपन से पढ़ते आए हैं। तो फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है हमारे? चार्ल्स बैबेज। ठीक है, और ये सेवनटीन नाइनटी वन में इनका जन्म हुआ था, ठीक है, और एटीन सेवेंटी वन में इनका मृत्यु हुआ था। किनका? चार्ल्स बैबेज का, जो एक मल्टी मल्टी बोल सकते हैं मल्टी टैलेंटेड इंजीनियर भी थे। इन्होंने कंप्यूटर कोर्सेज भी किए हुए थे, इंजीनियर भी थे, ठीक है, ये मल्टी टैलेंटेड थे। इनका जन्म कब हुआ था? नाइन सेवनटीन नाइन्टी वन में। कहाँ? लंदन में। ठीक है, ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है कहाँ के थे। लंदन में इनका जन्म हुआ था नाइनटीन सेवनटीन नाइन्टी वन में और एटीन सेवेंटी वन में इनकी मृत्यु हो गई थी लंदन में, ठीक है। तो पूछा जाए, पीरियड भी पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे चार्ल्स बैबेज आपको याद रखना है, father of computer. And next हमारे क्या, फादर ऑफ इवोल्यूशन। इवोल्यूशन भी आप लोग पढ़े होंगे हिस्ट्री में, आप लोग पढ़ेगा कैसे कैसे जनरेशन बाय जनरेशन लोग चेंजेस होते गए, जिसमें आप होमोसेपियंस, जिसमें हम लोग आ जाते हैं, पहले तो बंदर से इंसान बना, ठीक है। तो ये इवोल्यूशन है, कैसे जनरेशन बाय जनरेशन क्लासिफिकेशन होते गया। तो ये फादर ऑफ इवोल्यूशन कहा किसे जाता है? चार्ल्स डार्विन को। किसे? चार्ल्स डार्विन को फादर ऑफ इवोल्यूशन कहा जाता है, जिन्होंने नेचुरल सिलेक्शन का एक थ्योरी भी दिया था, ठीक है। नेचुरल सिलेक्शन का उनके द्वारा थ्योरी दिया गया था डार्विन के द्वारा, फादर ऑफ इवोल्यूशन कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ फिजियोलॉजी। क्या फादर ऑफ फिजियोलॉजी किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? क्लॉडे बर्नार्ड, ठीक है। फिजियोलॉजी के जनक किसे कहा जाता है? बर्नार्ड को कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ मॉडर्न सिनेमा। अब ये जो मॉडर्न सिनेमा है, सिनेमा है जो मॉडर्न सिनेमा नाम से जानते हैं, तो ये किसे कहा जाता है? डेविड वॉक ग्रिफ्टिन, ठीक है। ये अमेरिकन थे, कहते हैं अमेरिकन थे, ये अमेरिकन थे कौन से? डेविड वॉक ग्रिफ्टिन, जिन्हें फादर ऑफ मॉडर्न सिनेमा के नाम से जानते हैं। इन्होंने मॉडर्न सिनेमा का निर्माण किया था, इसीलिए इसका जनक कहा जाता है, जो अमेरिकन थे। नेक्स्ट हमारे क्या, फादर ऑफ आयुर्वेदा। क्या फादर ऑफ आयुर्वेदा कौन है? आयुर्वेद, ठीक है। जैसे हमारा होम्योपैथिक होता है उसी तरह आयुर्वेद होता है, इंग्लिश दवाई होता है उसी तरह ये आयुर्वेद है। तो फादर ऑफ आयुर्वेद किसे कहा गया है? धनवंतरी, ठीक है। फादर ऑफ आयुर्वेद किसे कहा गया? धनवंतरी। इसे लॉर्ड विष्णु का अवतार के पुराणों में अगर आप पढ़ो तो लॉर्ड विष्णु का अवतार के तौर पे इसे आ, कहा जाता है, ठीक है, किसे? धनवंतरी को। तो ये तो हमारे वर्ल्ड के लेवल पे फादर ऑफ आयुर्वेद हो गए, कौन? हमारे धनवंतरी। लेकिन अगर आप, और इसे विष्णु का अवतार लोग समझते हैं, पुराणों में ऐसा लिखित है, जो भी हमारा वेद वगैरह वो सब में ये लिखित है कि ये लॉर्ड विष्णु का अवतार थे, कौन? धनवंतरी। लेकिन अगर आप इंडिया के लेवल पे देखो, भारत के अकॉर्डिंग देखो, तो भारत का फादर ऑफ आयुर्वेद किसे कहा गया है? चरक को कहा गया है। थोड़ा सा इसके बारे में देख लीजिए, चरक, थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं, चरक के बारे में इंपॉर्टेंट है, तो आपको बता दिया जाता है, पूछे भी जा चुके हैं। तो जैसे कि हम लोग फादर ऑफ आयुर्वेद में लिखते हैं, father of Ayurveda, तो father of Ayurveda world, Ayurveda world पे कौन से? धन्वंतरी, ठीक है। ये हमारे वर्ल्ड के हो गए, विश्व के। अगर इंडिया का पूछा जाए, इंडिया, ठीक है, इंडिया का पूछा जाए तो कौन हो जाएंगे हमारे? चरक। इसको चरक पढ़ते, चरक पढ़ते, ठीक है। ये चरक इंडिया के फादर ऑफ, मतलब भारत के आयुर्वेद का जनक किसे कहा जाता है? चरक को कहा जाता है। इनके द्वारा एक किताब भी लिखी गई है, इनके द्वारा एक बुक भी लिखी गई है जिसका नाम क्या है, इस बुक का भी नाम याद रखना है, ठीक है। एक बुक लिखी गई है चरक के द्वारा, चरक संहिता, ठीक है। क्या? चरक संहिता।
चरक संहिता एक किताब भी लिखी गई है जिसमें किस चीज़ का जिक्र है, बहुत सारे प्लांट के स्पीसीज और एनिमल के बहुत सारे स्पीसीज के बारे में इसमें जिक्र किया गया, उल्लेख किया गया है, ठीक है। लगभग अगर आप देखो इसमें तो 340, ठीक है, पौधों का उल्लेख है, 340 पौधा और टोटल 200 जंतु, ठीक है। ये चरक संहिता जो किताब है इस चरक के द्वारा लिखा गया है, जो भारत का आ, मतलब क्या आयुर्वेद का जनक कहा जाता है भारत में चरक को, ठीक है। तो उनके द्वारा किताब लिखा गया है चरक संहिता, उसमें 340 पौधों का जिक्र है और 200 जंतुओं का जिक्र है, ठीक है, उल्लेख किया गया है इस किताब में, जो हमारे भारत के क्या है आयुर्वेद के जनक कहलाते हैं चरक, ठीक है। तो हमारे इंडिया का भी हो गया, इससे हम लोग दो दो क्वेश्चंस कवर कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा क्या, फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल। क्या father of periodic table, periodic table भी आप लोग पढ़े होंगे, सब ज़्यादा टेंथ से रिलेटेड है हमारा, नोमेनक्लेचर, टैक्सोनॉमी, हमारा periodic table, modern chemistry, anatomy, सब सब ज़्यादा टेंथ से रिलेटेड ही आ रहा है। तो ये सब पहले से ही पढ़ने का होता है, लेकिन हम लोग उस समय ज़्यादा ध्यान नहीं देते, याद नहीं करते, लेकिन अब तो याद करना पड़ ही रहा है, हमें याद कर लेते तो याद करनी। Father of periodic table, periodic table क्या है, जो भी जितने भी हमारे एलिमेंट्स हैं उनको ग्रुप में और ब्लॉक्स में बांट दिया गया है, ठीक है। तो रो वाले और कॉलम, रो और कॉलम में इसको डिवाइड कर दिया गया। तो वही आपसे पूछा गया फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल कौन है, तो आप लोग पढ़ते होगे मेंडलीव, उसका पूरा नाम है दिमित्री मेंडलीव, ठीक है। मेंडलीव मेंडलीव आप लोग बोलते होगे, लेकिन पूरा नाम क्या है, दिमित्री मेंडलीव, ठीक है। तो फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल, क्या आपको पता है पीरियोडिक टेबल में कितने एलिमेंट्स होते हैं? आपको पता है? पता है तो कमेंट करिए कितने एलिमेंट्स होते हैं। पीरियोडिक टेबल में कितने एलिमेंट्स होते हैं? टोटल 118 एलिमेंट्स। कितने एलिमेंट्स होते हैं यहाँ पे फिर देख लेते हैं, तो भी क्यों छोड़ना, थोड़ा सा डिटेल में जाने में क्या चला जाता है, चल ही जाते हैं, ज़्यादा नहीं बस थोड़ा सा। हम लोग टेंथ में पढ़ रहे होंगे एलिमेंट्स क्या होता है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे बता देते हैं ताकि आपको याद रहे का नाम। तो जो पीरियोडिक टेबल है, टोटल एलिमेंट्स, ठीक है, जो हमारे क्या हो गए, hydrogen, helium, lithium, beryllium, carbon, nitrogen, oxygen, ये सब क्या है, एलिमेंट्स है जो हमारे पीरियोडिक टेबल में। उसमें टोटल एलिमेंट्स की संख्या 118 है, ठीक है। सबको रो और कॉलम में बांट दिया गया है। तो रो वाले होते हैं पीरियड और कॉलम वाले होते हैं ग्रुप, ठीक है। तो ये पीरियड ग्रुप में बांट दिया गया है, टोटल 118 एलिमेंट होते हैं। और टोटल ग्रुप कितना होता है, टोटल ग्रुप भी इसमें अठारह होता है, ठीक है। उसमें ग्रुप में आप पढ़े होगे एस पी डी एफ, ठीक है, ये सब ग्रुप आप लोग पढ़े होंगे, ये सब ग्रुप है, S P group, D group, S P D F group, ठीक है। तो टोटल 118 एलिमेंट होते हैं और 18 टोटल ग्रुप्स होती है, ठीक है। तो ये पीरियोडिक टेबल के थे जो किनके द्वारा दिया गया था, मेंडलीफ के द्वारा ये दिया गया था, ठीक है। तो इसीलिए उन्हें फादर ऑफ क्या कहते हैं, पीरियोडिक टेबल दिमित्री मेंडलीफ को कहते हैं। एंड नेक्स्ट हमारे क्या, father of vaccination and father of immunology. अब इम्यूनोलॉजी क्या होता है, the study of immune system. जो हमारा इम्यून सिस्टम है उसके बारे में स्टडी जो करता है उसे इम्यूनोलॉजी कहते हैं, ठीक है। और वैक्सीनेशन, जो वैक्सीन वगैरह आप लेते हो तो उसका जनक कौन है, उसका फादर कौन है। यहाँ पे father of immunology and the father of vaccination हमारे सेम ही है, कौन, एडवर्ड जेनर, ठीक है। तो इम्यूनोलॉजी क्या हुआ, जो हमारा इम्यून सिस्टम है, चाहे वो कोई भी ऑर्गेनिज्म इम्यून सिस्टम को स्टडी करता है उसे इम्यूनोलॉजी कहते हैं। तो ये जो father of vaccination and the father of immunology है, किसे, एडवर्ड जेनर को कहा गया, किसे, एडवर्ड जेनर को, इसे आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब हमारे कुछ फादर्स ऑफ वेरियस फील्ड्स थे। तो आज हम लोग इतना ही कवर करते हैं, पूरे डिटेल में हम लोग देखे हैं कि कौन क्या है, इसके बारे में हम लोग समझें कि होता क्या है, जैसे एनाटॉमी क्या होता है, पीरियोडिक टेबल क्या होता है, सब कुछ हम लोग इसको डिटेल में लेकर के चले। और भी आगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे भी वर्ल्ड लेवल पे फादर ऑफ वेरियस फील्ड्स है, और भी हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। और फिर एक क्लास में हम लोग इंडिया से रिलेट करके एक क्लास हम लोग खत्म कर लेंगे जितने भी हमारे फादर्स ऑफ वेरियस फील्ड, ठीक है। तो अगर आप, आपको क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।